राजस्थान में लोकसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस एक बड़ा प्लान तैयार कर रही है। इस नए गेम के तहत राजस्थान में कांग्रेस मोदी फॉर्मूला लागू कर सकती है। इससे BJP के मेगा प्लान को झटका लग सकता है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल NBC Bharat पर। मैं हूं आपके साथ Mayank Tiwari. राजस्थान में कांग्रेस के मेगा प्लान के तहत विधानसभा चुनाव में जीत कर आए विधायकों पर बड़ा तांव लगा सकती है। अगर ऐसा होता है तो भारतीय जनता पार्टी को अपनी रणनीति में बड़ा बदलाव करना पड़ सकता है। पार्टी के अंदर खाने चर्चाएं तेज हैं कि विधानसभा चुनाव में जीत कर आए कांग्रेस विधायकों को ही लोकसभा चुनाव का टिकट दिया जा सकता है। पार्टी को भरोसा है कि जिन विधायकों ने विधानसभा चुनाव में जीत दर्ज की है उनमें से कई ऐसे चेहरे हैं जो लोकसभा चुनाव में भी दमखम से लड़कर पार्टी को जीत दिला सकते हैं। अब समझते चलिए कि मोदी फार्मूला क्या है। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में BJP ने मौजूदा सांसदों को विधायकी का चुनाव लड़वाया था। कहते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह सुझाव दिया था कि सांसदों को विधानसभा का चुनाव लड़वाया जाए। BJP का यह फार्मूला काफी हद तक सफल रहा। मध्य प्रदेश में पार्टी को खासी बड़ी कामयाबी हाथ लगी। राजस्थान में भी सात में से चार सांसद जीतने में कामयाब रहे और उनमें से तीन कैबिनेट मिनिस्टर भी बने। हालांकि कांग्रेस को यह भी समझना होगा कि लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में फर्क होता है। जहां विधानसभा चुनाव स्थानीय मुद्दों पर लड़ा जाता है तो वहीं लोकसभा चुनाव में एक नेशनल लेवल पर नैरेटिव सेट किया जाता है, जिसकी बदौलत ग्राउंड लेवल पर उम्मीदवार चुनाव लड़ते हैं। ऐसे में कांग्रेस इस मोदी फार्मूले को राजस्थान में लागू करती है तो इसकी सक्सेस रेट क्या होती है, इसे लेकर भी एक बड़ा सवाल है। वहीं दूसरा सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या अगर कांग्रेस इस फार्मूले को लागू करती है तो क्या अशोक गहलोत, सचिन पायलट और गोविंद सिंह डोटासरा जैसे बड़े नेताओं को भी चुनावी मैदान में उतारा जाएगा या उनके जरिए दूसरे उम्मीदवारों को चुनाव लड़ाया जाएगा, क्योंकि इन नेताओं की लोकप्रियता भी ज्यादा है। गौरतलब है कि विधानसभा चुनाव में हार के बावजूद कांग्रेस अपना वोट शेयर बरकरार रखने में कामयाब हुई है। ऐसे में भले ही राजस्थान से कांग्रेस को सत्ता गंवानी पड़ी हो, लेकिन पार्टी को लोकसभा चुनाव में कई उम्मीदें हैं। तो वहीं BJP के पास एक बार फिर क्लीन स्वीप के रिकॉर्ड की हैट्रिक लगाने की चुनौती है। वक्त हो चला है आपसे इजाजत लेने का। उम्मीद है हमारी रिपोर्ट आपको पसंद आई होगी। आपसे भी उम्मीद है आप ये वीडियो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट सेक्शन में जाकर कांग्रेस की इस रणनीति के बारे में अपनी बेबाक आवाज बुलंद करेंगे। नमस्कार।